Hello friends, welcome to Math Easy. Friends, आज के वीडियो में हम सीखेंगे कि बहुपद का भाग कैसे करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे दिया हुआ है थ्री एक्स के power four plus six x के power three minus two x square minus ten x minus five, भाग करना है एक्स स्क्वायर माइनस फाइव बटे थ्री। तो ऐसे भाग को कैसे करेंगे? तो चलिए, बहुत ही सिंपल तरीका होता है ऐसे भाग को करना, ठीक है। तो देखिए, हमने इसको भाग जैसे देते हैं अंकों का भाग, उस तरीके से हमने इसको बना लिया, ठीक है। एक लाइन ऐसे खींच ली और एक लाइन ऐसे खींच ली, ठीक है। अब चलिए भाग करते हैं। भाग कैसे करेंगे? अब देखिए, पहला पद यहाँ पे दिया हुआ है थ्री एक्स के पावर फोर और यहाँ पे पहला पद क्या है, एक्स स्क्वायर है। तो हम एक्स स्क्वायर में क्या गुणा कर दें, ठीक है, कि थ्री एक्स के पावर फोर हो जाए। तो देखिए, एक्स के पावर टू है और यहाँ पे एक्स के पावर फोर है, तो अगर हम एक्स के पावर टू से गुणा करें तो एक्स के पावर फोर हो जाएगा और यहाँ पे थ्री से गुणा कर दें तो थ्री एक्स के पावर फोर हो जाएगा। यानी कि हम क्या करेंगे, भाग कितनी बार ले जाएंगे, थ्री एक्स स्क्वायर बार ले जाएंगे, ठीक है, थ्री एक्स स्क्वायर बार ले जाएंगे। अब इनका इन जो भाजक है इसमें गुणा कर दीजिए। तो पहले पद में करेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा थ्री एक्स के पावर फोर, ठीक है। अब देखिए, अब दूसरे पद में करेंगे तो तीन का जब गुणा करेंगे यहाँ तो तीन से तीन कट जाएगा, तो बचेगा क्या, माइनस फाइव एक्स स्क्वायर। अब देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्लस सिक्स एक्स का क्यूब और हम गुणा कर रहे हैं तो एक्स स्क्वायर लिख आ रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख लीजिए, तो माइनस साइन है यहाँ पे, तो माइनस लगाएंगे तो फाइव और एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। अब इसको क्या करा जाता है, घटाया जाता है। इसको जब घटाते हैं, ठीक है, तो देखिए जब घटाएंगे तो माइनस चिन्ह हो जाएगा, प्लस का माइनस हो जाता है, माइनस का प्लस हो जाता है। अब ये यहाँ से कट जाएगा तो यहाँ पे बचेगा कुछ नहीं, ठीक है। तो इसको ऐसे कट का निशान बना दीजिए। अब देखिए, अब ये देखिए यहाँ पे ये प्लस साइन है, यहाँ भी प्लस साइन है, यहाँ यक्स की पावर तीन, तीन है और यहाँ यक्स की पावर दो है। तो पहले हम ज्यादा पावर वाली को लिख लीजिए यहाँ पे, तो यहाँ पे लिखेंगे सिक्स यक्स के पावर थ्री। अब यहाँ पे देखिए प्लस फाइव एक्स स्क्वायर है और यहाँ पे माइनस दो एक्स स्क्वायर है, तो हम घटा रहे हैं, ठीक है। यहाँ चिन्ह बदल दिए हम, अब प्लस चिन्ह हो गया, यहाँ पे माइनस चिन्ह है, तो प्लस में से माइनस जाएगा तो क्या बचेगा, प्लस और तीन एक्स स्क्वायर, और बाकी यहाँ पे माइनस दस एक्स है और माइनस फाइव है, इसको ऐसे ही लिख लीजिए, ठीक है। अब भाग ले जाएंगे दूसरी बार, ठीक है, अब देखिए यहाँ पे दूसरी बार जब भाग ले जाएंगे तो पहला पद क्या है, पॉजिटिव है, तो यहाँ पे हम प्लस साइन लगा लेते हैं। ठीक है, जब पॉजिटिव साइन रहेगा तो यहाँ पे प्लस लगाएंगे। अब देखिए यहाँ पे है यक्स का पावर क्यूब और यहाँ पे है यक्स का स्क्वायर, तो यानी कि एक यक्स से अगर गुणा करेंगे तो यक्स का क्यूब मिलेगा और सिक्स लाना है तो यानी कि सिक्स यक्स, सिक्स यक्स बार भाग जाएगी। ठीक है, तो सिक्स यक्स बार भाग ले जाएंगे तो गुणा कर लीजिए यहाँ पे तो हो जाएगा सिक्स और यक्स का क्यूब हो जाएगा। और फिर माइनस साइन लगाना है, माइनस साइन, और जब माइनस पाँच बटे तीन में गुणा करेंगे सिक्स एक्स का तो तीन से छः कटेगा दो बार में, तो दो बार में कटेगा दो पच्चे दस, यानी कि माइनस दस और यक्स बचेगा यहाँ पे। ठीक है, अब इसको फिर घटा लीजिए, तो फिर घटाएंगे जब, अब इसको यहाँ पे चिन्ह प्लस था तो माइनस, माइनस था तो प्लस हो जाएगा। अब इसको भी काट लीजिए, अब ये दोनों कट जाएंगे। अब देखिए, अब पहला पद देखिए यहाँ पे क्या है, अब यहाँ पे यक्स के पावर तीन था, अब यक्स के पावर दो वाला पद आएगा। ठीक है, तो यहाँ पे हम लिखेंगे तीन एक्स स्क्वायर। अब यहाँ देखिए प्लस दस एक्स है, ऊपर माइनस दस एक्स है, तो ये आपस में ये भी कट जाएंगे, ये भी कट जाएंगे। अब बचेगा क्या, अब ये लास्ट वाला पद बचेगा, अंक वाला माइनस पाँच बचेगा। ठीक है, अब देखिए, अब फिर भाग ले जाएंगे। अब फिर भाग कितनी बार जाएगा, देखिए यहाँ पहला पद प्लस है तो यहाँ भी प्लस चिन्ह लगा लीजिए। अब देखिए यक्स स्क्वायर यहाँ पे है, यहाँ भी यक्स स्क्वायर है, तीन नहीं है तो तीन बार भाग ले जाइए, तो तीन बार ले जाएंगे तो तीन एक्स स्क्वायर माइनस पाँच बट्टे तीन में तीन से गुणा करेंगे तो क्या होगा, तीन से तीन कट जाएगा, माइनस पाँच बचेगा, तो माइनस पाँच बचा। अब इसको घटा लीजिए, तो घटाएंगे तो ये आपस में कट जाएंगे, अब बचेगा कुछ नहीं यहाँ पे, जीरो। ठीक है, तो इस तरीके से जो हमारा भागफल होगा three x square plus six x plus three, तो ऐसे आप लिख लीजिए यहाँ पे, तो भागफल हो जाएगा यहाँ पे, भागफल, भागफल कितना हो जाएगा, three x square plus six x plus three, और यही आंसर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, अगर इस तरीके से बहुपद का भाग आपको कोई दिया हो तो यही प्रोसेस अपनाइए, आपको भाग करने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। अगर वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर भी कर सकते हैं। चैनल पे आप पहली बार हैं तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you so much.